जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube channel Abhyas online class में। दोस्तों मैं हूं कृष्णा और दोस्तों फिर से मैं लेकर आया हूं प्राचीन भारत का इतिहास, जो हम लोग वन लाइन प्रकार का क्वेश्चन पढ़ रहे थे उसका ये छठवां part है। अगर आप पांच जो वीडियो आप नहीं देखे हो तो मेरे इस जो है चैनल के प्लेलिस्ट में जाके उस सभी वीडियो को आप आसानी से देख सकते हो। दोस्तों मेरे डिस्क्रिप्शन में कुछ इंपॉर्टेंट लिंक दिया हूँ, वहाँ से आप अन्य वीडियो को भी आप आसानी से देख सकते हो। तो दोस्तों मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर आप अभी तक आप इसे सब्सक्राइब नहीं किया हो। नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर ले दोस्तों, ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप आसानी से और तुरंत ही बिना रुकावट के देख सकते हो। दोस्तों मैं अगर आप कॉम्पिटिशन exam की तैयारी कर रहे हो तो ये चैनल और ये वीडियो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों मैं ज़्यादा समय ना लेते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करता हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं।
रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने।
दोस्तों ये इस वीडियो का छठवां part है, तो ये क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है 201 से। तो क्वेश्चन है, मगध के राजा अजातशत्रु का सदैव किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा है? तो दोस्तों वैशाली के जो राजा है उसके साथ हमेशा अजातशत्रु का युद्ध रहा है, क्योंकि इन दोनों के बीच कभी बनता नहीं था। अगला प्रश्न है, चित्रित धूसर जो है मृतभांड का संबंध किस काल से है? तो वैदिक सभ्यता में दोस्तों सबसे ज़्यादा धूसर मृतभांड मिला है। धूसर क्या है, एक प्रकार का रंग है, और मृतभांड क्या है, मिट्टी का बना हुआ बर्तन है और उसमें क्या बना हुआ है, चित्र लगा हुआ है। तो अगला प्रश्न है, वो सबसे ज़्यादा कहाँ मिला है दोस्तों, वैदिक सभ्यता से मिला हुआ है। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में विद्या, कला और साहित्य का जो महान केंद्र था वो कौन था? तो दोस्तों उस समय जो महान केंद्र था वो कहाँ है, उज्जैन। और उज्जैन कहाँ है दोस्तों, मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न है 204। तो दोस्तों इसमें जो है प्रश्न दिया हुआ है, कौन सी विशेषता सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित नहीं है? तो दोस्तों कौन सी सभ्यता जो सिंधु घाटी सभ्यता से जो है संबंधित नहीं है, तो वो क्या है, चारागाही अर्थव्यवस्था। दोस्तों चारागाही अर्थव्यवस्था जो है सिंधु घाटी सभ्यता से मिल, बिल्कुल भी मिलान नहीं करता। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता की खुदाई में विशाल स्नानागार कहाँ मिलता है? तो दोस्तों विशाल स्नानागार जो मिलता है वो मोहनजोदड़ो से मिला हुआ है। अगला प्रश्न देख लेते हैं दो सौ छः, किस वंश की जो है भारत की संस्कृति में स्वर्ण युग कहा जाता है? तो दोस्तों गुप्त काल का जो काल है उसे स्वर्ण काल के रूप में कहा जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, आहत जो है वो जो सिक्के है इसके निर्माण में जो प्रयुक्त धातु है वो क्या था? तो दोस्तों जो आहत सिक्का है उसमें प्रयुक्त होने वाला जो धातु है वो क्या है, तांबा है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय रंगमंच में यवनिका पर्दा पर का जो आरंभ हुआ किन्होंने किया था? तो दोस्तों वो किया था यूनानियों ने किया था। तो यवनिका पर्दा में क्या किया था, जो है भारतीय रंगमंच करना यूनानियों का यह प्रारंभिक चरण था। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का कार्यकाल कब माना गया? दोस्तों ये क्वेश्चन को कई बार बता, बता चुका हूँ मैं। तो क्वेश्चन आंसर क्या हो जाएगा, 2500 ईसा पूर्व से क्या हो जाएगा, 1750 ईसा पूर्व को माना गया है सिंधु घाटी सभ्यता का कार्यकाल। अगला प्रश्न है, जो अशोक के अभिलेख में उसके किस एकमात्र पुत्र की चर्चा की गई है? तो दोस्तों तीवर का है, उसका पुत्र है अशोक, सम्राट अशोक का पुत्र है तीवर, उसका ही मात्र एक अभिलेख है, उसमें इसी का नाम बस मिलता है। अगला प्रश्न है, तमिल भाषा में, तमिल भाषा के प्रथम दो संग, जो संगमों का इतिहास केवल कहाँ मिलता है? तो वो कहाँ मिलता है? दंत कथाओं पर आधारित होता है, वहाँ से ही वो मिलता है। अगला प्रश्न है, तंजावुर के चोल अपने किस संस्थापक के नाम से जाने जाते हैं? तो क्या है, विजय, विजयलीय के नाम से जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, यूनानी इतिहास में किस स्थान का उल्लेख मिलता है? तो दोस्तों यूनानी इतिहास में उल्लेख जो मिलता है वो क्या है, मध्यिका जो जगह है वहाँ पास का उल्लेख मिलता है किसमें, यूनानी के इतिहास में। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत में सती प्रथा के प्रचलित का प्रथम पुरातात्विक साक्षात जो साक्ष्य है स्थल प्राप्त हुआ है। तो दोस्तों वो कौन सा अभिलेख है? वो है एरन अभिलेख से मिलता है। कहाँ जो है प्राचीन भारत में सती प्रथा का उल्लेख उससे कहाँ मिलता है? एरन अभिलेख से पता चलता है कि पहले भी लोग क्या करते थे, सती प्रथा के रूप में क्या करते थे, पति की मृत्यु हो जाने पर महिलाओं को भी उसके साथ में भूंज दिया करते थे। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है 215, चंद्रगुप्त द्वितीय के जो है विजयों में विजय से उसके साम्राज्य का विस्तार कहाँ तक हो गया था? दोस्तों तो साम्राज्य का विस्तार कहाँ तक हुआ था? पश्चिमी जो समुद्री तट था वहाँ तक इसका हुआ था। अगला है, वैदिक काल में राजा के पदाधिकारी में सबसे अधिक सम्मानपूर्वक स्थान किसका था? तो वो तो उन जो है वैदिक काल में जो पदाधिकारी थे उसमें जो सम्मानपूर्वक जो स्थान था वो किसका था? पुरोहितों का था। तो अगला प्रश्न है, ग्रांड ट्रंक सड़क की योजना किसने बनाई थी? तो दोस्तों ये मध्यकालीन इतिहास का है। तो क्या हुआ, शेर शाह सूरी ने क्या किया था, जीटी रोड बनवाया था। दोस्तों वो तो वो कौन सा है, 4 जीटी रोड बनवाया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों 218, हड़प्पा स्थलों का अधिकतम संकेंद्रण है। तो अधिक संकेंद्रण कहाँ हुआ है? सिंधु और उसकी सहायक नदियों के मैदान में। अगला प्रश्न है जो है कार्ले किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कार्ले जो है दोस्तों गुप्त गुफा मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, कौन सा सिद्धांत जैन धर्म के सिद्धांतों के अनुकूल नहीं है? तो दोस्तों केवल ईश्वर की जो है आत्मा और कैवल्य प्राप्ति में मदद करता है, वो क्या है, केवल इस जो ईश्वर की आत्मा होती है वो। तो यह क्या है, जैन जो धर्म है उसके सिद्धांतों के अनुकूल नहीं है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है 200। तो दोस्तों इसमें इसके जो क्वेश्चन है, विद्यायन जो समाप्त कर घर लौटने का संस्कार कहलाता है, तो वो क्या करता है, समावर्तन जो है संस्कार कहलाता है। समावर्तन दोस्तों अगर संस्कार के बारे में क्या होता है, जन्म से लेकर मृत्यु तक जितने भी संस्कार होते हैं दोस्तों मैं उसका वीडियो बना चुका हूँ कुल 16 संस्कारों का। तो आप उसे नहीं देखे हो तो मेरे इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ जाइए और वहाँ से उस लिंक के माध्यम से उस वीडियो को पूरा देखिए, जहाँ पास क्या मैं बताया हूँ जन्म से लेकर मृत्यु तक की पूरे सोलह संस्कारों का वर्णन मिलता है। उसमें यह है समावर्तन संस्कार, जिसमें क्या करता है, जब बच्चा विद्या ग्रहण कर लेता है और गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करने के लिए वो अपना घर लौटता है तो क्या होता है, समावर्तन जो है वो संस्कार वो किया जाता है। अगला प्रश्न है, अशोक ने अपने किस अभिलेख में स्वयं का उल्लेख किया है? तो दोस्तों मास्की अभिलेख है, जिसमें क्या किया है, अशोक सम्राट अशोक ने अपना पहला खुद का उल्लेख किया है। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी ने जैन धर्म का प्रचार प्रसार किस भाषा में किया है? तो वो किया है अवधी भाषा में किया है। दोस्तों सबसे पहले लिया जाने वाला कर क्या है? तो दोस्तों पहले वाला जो सबसे लिया जाने वाला जो पहला जो कर है वो क्या है, भाग या युद्ध का लूट का माल। तो उसमें क्या कहते थे, सबसे पहले टैक्स लगाया जाता था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है एक सौ सॉरी दो सौ पच्चीस, रक्त और लोहे की नीति किससे संबंधित है? तो दोस्तों जो है लौह और रक्त की जो नीति कौन कौन अपनाया है, बिस्मार्क ने क्या किया है, अपनाया है। लौह और रक्त की नीति क्या है, मतलब जो अगला वाला जो है वो नहीं मानता है तो उसका खून कर दीजिए और क्या होगा, उसका साम्राज्य को अपने में शामिल कर लीजिए। ये वो एडवाइस कौन दिया था, बिस्मार्क ने दिया था। अगला प्रश्न है, आर्यों की जो सबसे बहुमूल्य भौतिक संपदा थी वो क्या है, उसके पशु थे। मतलब और उस पशुओं में क्या था, सबसे ज़्यादा जो था वो क्या था, गाय था। अगला प्रश्न है, वातापी किसकी राजधानी थी? तो दोस्तों वातापी जो है राजधानी था किसका, चालुक्य राज्य का। चालुक्य जो है बहुत फेमस ही राज्य है दोस्तों, राजवंश थे। अगला प्रश्न है दो सौ अट्ठाईस, मुख्य रूप से पहले तीन वेद ही माने गए थे। पहला उसमें क्या है, वेदत्रयी काफ़ी प्रसिद्ध शब्द है, तो वेदों के अंतर्गत सम्मिलित किया गया चौथा वेद क्या है, अथर्व वेद है। तो दोस्तों वेदत्रयी जो है शब्द है किसका, उसी का काफ़ी प्रसिद्ध शब्द है किसका, वेद का। और दोस्तों वेदों में के अंतर्गत सम्मिलित किया गया जो चौथा वेद है कौन सा है, अथर्ववेद है। तो मतलब चौथे नंबर पर जो वेद आता है वो क्या है, अथर्ववेद है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग नाना प्रकार की सब्जियां, अन्न और फलों का उपयोग करते थे। मुख्य रूप से वे क्या थे दोस्तों, जो सब्जियां, अन्न एवं फलों का उपयोग करते थे मुख्यतः वो क्या थे, निरामिष तथा समावेश दोनों प्रकार के सेवन करते थे। मतलब कुछ पका के और कुछ अधपका के रूप में या फिर कुछ बिना पके हुए रूप में सलाद के रूप में उसे ग्रहण करते थे। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त सामग्री तथा धातु खंडों से पता चलता है कि यहाँ के निवासियों को अनेक प्रकार की धातुओं का ज्ञान था, किंतु किसका ज्ञान नहीं था, लोहे का ज्ञान नहीं था दोस्तों, उसे लोहे का ज्ञान नहीं था। वो तो क्या, और सबसे पहला जो खोजने वाला जाने वाला धातु है वो क्या है, तांबा है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है दो सौ इकतीस, अनेकतावाद किसका क्रोड सिद्धांत एवं दर्शन है? तो वो क्या है, जैन मत है। अगला प्रश्न है, जैन मत ने क्या किया था दोस्तों, अनेकांतवाद का सिद्धांत दिया था, उसके किसके अंतर्गत, दर्शन शास्त्र के अंतर्गत। तो दोस्तों सिंधु सभ्यता का जो पांचवा महत्वपूर्ण नगर जो है कालीबंगा, और राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो हनुमानगढ़ जिले में ये क्या है, कालीबंगा जो है स्थित है। और दोस्तों राजस्थान की जो राजधानी है वो क्या है, जयपुर। तो दोस्तों इस तरह क्या है वो फेमस जगह है। और साथ ही साथ दोस्तों अगला प्रश्न है, चंदेल शासकों की राजधानी क्या थी? तो महोबा क्या है, चंदेल वंश की जो है राजधानी थी। और चंदेल वंश के शासक ने क्या किया है, भोरा भोरमदेव और साथ ही साथ जो है मध्य प्रदेश के खजुराहो का निर्माण किया है। अगला प्रश्न है, गुर्जर जो है परिहार वंश की स्थापना की थी, तो कौन किया था? नागभट्ट ने किया था दोस्तों। अपने राजा को मारकर नागभट्ट ने क्या किया था? गुर्जर प्रतिहार वंश का स्थापना किया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, किसने किसने सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता का नाम दिया था दोस्तों? तो वो कौन है? जॉन मार्शल ने क्या किया था? सिंधु जो सभ्यता उसे हड़प्पा सभ्यता का नाम दिया था, क्योंकि क्या है ये उत्खननकर्ता के रूप में जाने जाते हैं। ये फेमस क्या है, इतिहासकार और पुरातत्व विभाग के जानकार है। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता में किस स्थलों से जो है युग्म संबंधियाँ मिली है? तो दोस्तों लोथल एवं कालीबंगा से युग्म समाधियाँ मिली है। तो युग्म समाधियाँ मतलब क्या हुआ, एक समाधि है जिसमें क्या है, स्त्री भी है और पुरुष भी है, दोनों को क्या कर दिया जाता है, साथ में दफना दिया जाता है। वही क्या कहलाता है, इसमें युग्म सम, समाधियाँ हुई है शायद, या फिर उसके जगह ना होने की वजह से साथ में दफनाया गया हो, या अलग-अलग कुछ रीजन हो सकता है, या फिर अपनी सभ्यता के अनुसार वो लोग वैसे ही करते रहे होंगे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, हर्यक वंश का संस्थापक कौन है? तो बिंबिसार है हर्यक वंश के संस्थापक। दोस्तों बिंबिसार ने भी अपना आ, आ, जो है राजा को हत्या करके वो अपना राजगद्दी संभाला था। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, भारत में सर्वप्रथम मानव निर्मित गुफाओं का निर्माण किस शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास का है? तो वह दोस्तों दूसरी ईसा ईसा पूर्व शताब्दी का माना गया है, जो प्रथम मानव निर्मित गुफाओं का निर्माण किया गया है। अगला प्रश्न है, संगम शब्द से तात्पर्य क्या है? तो दोस्तों संगम शब्द से जो तात्पर्य है वो क्या है, तमिल भाषा का आरंभिक रचनाओं के तीन संगम माना गया है। तो दोस्तों पहला जो संगम माना गया है किसको माना गया है? मदुरई को माना गया है, जहाँ पास क्या है जो फेमस मंदिर है क्या है, मीनाक्षी मंदिर स्थित है। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के पहले तीर्थकर कौन है? पहले तीर्थकर कौन है दोस्तों? ऋषभ देव है। तो इस तरह दोस्तों इस वीडियो में मैंने 40 क्वेश्चन को कवर कर दिया। आई होप ये 40 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तभी मैं इसको शामिल किया हूँ। ये क्वेश्चन आपको याद रहेगा दोस्तों। अगर आप कॉम्पिटिशन exam की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल ज़रूर है। तो दोस्तों मेरे चैनल पर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करें, ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो दोस्तों आप तुरंत ही जल्दी देख पाओगे। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें दोस्तों, और साथ ही साथ मेरे इस वीडियो के बारे में कुछ भी कहना है तो कमेंट ज़रूर करें, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने Whatsapp ग्रुप पर, Facebook ग्रुप पर अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें, ताकि इस वीडियो का फ़ायदा भी उन्हें मिल सके। इस वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.